नमस्कार पत्रिका नियूज में आपका स्वागत है आप जवलपुर पत्रिका में देख रहे हैं गुपतेश्वर मंदिर राम और रामायन से जड़ाए के रहस है जो आज भी प्रमाणित करता है कि राम जी यहां आए थे यहां ऐसे प्रमाण है जिनें जुटलाया नहीं जा सकता है तो सास्त्रों में बढ़ने थे साथही से प्रमाण भी मिलते हो सास्त्र इसकंद पुरान मंदा पुरा की बात करें या चाहे रामायन की बात नर्माण दर्शन के दोरां सीराम जी यहां आए थे यहां पर भक्तों की फूरे साल लगए अईये हम मिलवाते हैं जवल और एक ऐसे ही मंदिर गुप्टेश्वर महादेव से जिने रामिश्वरम महादेव का उपलिंग भी कहा जाता है आईए दर्शन करते हैं भगवान महादेव महादेव जी का ऊजन चल रहा है मंदिर परिशर में इस परिशर के खासिया देगे से चरवाहे ने ढूना था एक काल के बाद में जब लोग यहां से आना बंद कर दिया तब यहां पर लोगों ने चरवाहे न ढूणा उसके बाद यहां जब उसला हटाई गई तो यह गर्व रहकी गुफा निखिले को तब यह इस तरह से देख सकते हैं गुफा आपको देखाई दे रही है यहां पर यहां पिछले दो दसक्त से रखन रामायन पार्ट चल रहा है इंचे से अनवरत जारी रखा हुआ यह तोर पर लगाए गया है आप पड़ जकते हैं यहां पर देता यूम जो भागवान फिरा हम बनवाद में उस्तर से दक्षण की आंचरा काल का वर्णा पुर्णमन प्राफ नुखता है नर्मदा के इसी तट्वे कुपा में जहां नर्मदा की सुथ धबल पतली धारा निकलती देखी गई भागान श्री नामने इस्ट भागवान महादेव पनात की इसम्रती आई पर नर्मदा की उनके सट पर आए और यहां पर एक व्रेत से सिवलिंग मनाया है जिसे आज गुप्तिश्वर महादेव की नाम से चाना जाता है यहां उत्मार में साबन पर विशेश सवारी यात्रा निकाली जाती है है जाता है यहां से फैसम्रीख का आिए जाता है कि यह पर हर मनोकामना पूरी हुग है इसा मैंना जाते हैं लोगे कि हलाँ है सिद्ध्ध्य करब आपी एक और एक की लोगों का अना-जाना होता है और अभी दोग का समय है आप देख सकते हैं कि दिड़ है सब्सक्राइब लगता है यह जानते हैं मंदिर की खासियत के बारे में यहां के महें पीठादीश्वर्ण श्वामी मुकंदाग महराची से महराची से की खासियत क्या है वंदिर में और क्या विसेश्ता है कि यह यहां को वर्डन रामचरित मानस्त रामानिकिया धर्वान का बन्वास का का ताल वह प्रमानिक हो जाता है तो जैसे रामायन में साथ अध्याय कंड है थागवार जीन में बाराइस कंड है ऐसे ही मुल्ड शिव पुरान में साथ खंड है जिनमें के कोट इरुद्र संहिता नमत्यों अध्याय है उसके प्रथम अध्याय के शैंतिसवा प्याली सवा किस लोग के इस पड़ पूर्प से है कि दरवदा की चटपर की गुफा है बुभा में भगवान स्री राम अपने हाँ से गुप्त रूप से जैसे रामिश्वराम में शिवलिंग बनाई थी रेत के ऐसे ही नर्वधा की उस गुफा में वहां की अपस्तिक रेत से शिवलिंग बनाई थी उसका नाम कुपितिस्वर पड़ा नर्वदा यहां पुट्तर से दक्षण के ओर जा रहा है थे और तब नर्वदा को जैसे हो देखा क्योंकि नर्वदा रगवान शिव की पुत्री इदम माहेश्वरी गंग, माहेश्वर तन उदभवा, माहेश्वर के तन से उदभवा हुई, नर्वदा अब हवान राम की एष्ट है सिव और सिव के एष्ट है राम, जैसे हवान शिव ने अपने इष्ट को देखा और राम ने शिव को देखा, और इसी पीजिए नर्वदा देखी, नर्वदा के फ्रते अधार फ्रेम जागा, और तब उन्होंने तो कि चौदा जाता हो चुके से अयोधिया सिंचले हुए और अपनी इसकी साधना भी तक्ति ही किया, मन में ख्यादा है कि लोना हम भी शुरूप से साधना करने अपने रामान शित और नर्वदा में देखी गई और ये गुफा का दिर्वान ही जो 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 ग्योग्रफिय और जिवा दूड़ता को जल भाग जादा होने काट दीरे दीरे जो जहां से जल किना है खराने धारा किसी जो निगल गलत लमीटा उकिलवारा के पास के विल्पी अटdenige चमें और महर सिज्जा जावाली कि करन भवान राम यहां राम यहां आई होए और इस कुपा असरे चार्ट प् से साथ अगस्त तक प्रत्य दिन यहां पर नितिन उत्रों स्रंगार दोते हैं घरवान के महार्थिया होते हैं और मुल रूप से वैदिक विदिविधान से सुख्ष एरुवेद के रुट्राश हाई के अधर पर सुबह चार मेंजे सदे के सावन सेवन तक मैंनेवर लगाता सब्सक्ति अधरा विस्क होगा जिसे भरवान की खाती हो लगवान के अंतर बोच जाता पर देज जाता है और भवान सक्षि मलोगामना पूर करो शावन कि सोबारों का बिज़े समात तरह हैं और पुचेन की तज पर यहां अधरवान साही यत्राग निकल तिनी जो बिदर आज़ा इस तरह से वर्स अबर लगवान के कारिक लिए दूर से चुकि रानिस्वर्ग से ओबनिंग के रूप में हैटी रपके बाहर से बहुत आपके अब्रैक्पितिक संबदा से खर्पूर है पुरा बाहर देखनी पहार नेट्रो अबनेशन से बचांके रखा गया है अब लगवान के पुराने अपने देखा अब महराजी दौरा इस तरह से इस मंदिर विजेश्ता है और अभी यह पुराने आप देख सकते हैं कि पुराना है मंदिर इसको फ्लेट बसे टाइस लगा देगे लेकिन अभी मंदिर का मूल सरूप वही है और महादियों की फूजयन बंदन करने वाले लोगों को ताता दिनवर लगा रहता हूं और ओम नमस्षभाई कि दौर चौबिस बंटे तीन सपने अधर नहीं बने रहिए हमारे सा आद ऐसे ही वरणने जलिगें खाफ्किर मिलेंगे नमस्काराब